अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika Nirala. Zaika Nirala में आज हम बनाने वाले हैं मज़ेदार सा gajarbhatta. Gajar bhatta बनाने के लिए हमने तीन किलो गाजरें कद्दूकश कर ली हैं। उसके बाद हमने इसमें शामिल कर दिया है हाफ़ कप चावल, बासमती राइस लिए हैं। चावलों को वॉश करके एक से दो घंटे के लिए भिगो देना है। जितने अच्छे चावल भीगे हुए होंगे उतने अच्छे ही ये गलेंगे, क्योंकि हम चावल और गाजर को गलाने के लिए इसमें ना ही पानी शामिल करेंगे और ना ही दूध। अब हम इसे कवर करके रख देंगे थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए। मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने इसे पकाना है ताकि ये अच्छे से भाप में गल जाए। अब हम इसे कवर करके रख देंगे। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। थर्टी टू फोर्टी मिनट्स बाद हमारे ये gajarbhatta अब तैयार है। आप लोग देख सकते हैं कि इसकी गाजरें भी अच्छे से गल चुकी हैं और चावल भी बहुत अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें शामिल कर देंगे चीनी। एक पाव चीनी हम इसमें शामिल करेंगे और चीनी डाल के भी हमने इसे अच्छी तरह से पकाना है, अच्छे से भुनाई कर लेनी है। जब तक इसकी चीनी के साथ भुनाई हो रही है मीडियम टू लो फ्लेम पे, जब तक हम इसका भगार तैयार कर लेते हैं जो हमने इसमें डालना है। भगार करने के लिए हमने लिया है हाफ़ कप देसी घी। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप लोग दूसरा नॉर्मल घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद घी को गर्म करने के बाद हमने इसमें शामिल कर दी है तीन लौंगें और तीन छोटी इलायची। बस लौंगें और छोटी इलायची हमने दो से तीन ही लेनी है, बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है। अब हमारा भगार ये तैयार है और अब हम ये गजर भत्ते में डाल देंगे। हमारा gajarbhatta अब तैयार हो चुका है। अच्छे से भगार को मिक्स करेंगे और उसके बाद गजर भत्ते को डिश में निकाल लेंगे। ये gajarbhatta आप लोग फ्रिज में भी रख सकते हैं, ये पंद्रह से बीस दिन आराम से चलेगा, ख़राब नहीं होता है, या फिर इसे आप लोग फ्रीज़ भी कर सकते हैं। गजर भत्ते को एक बाउल में निकालने के बाद हम इसमें शामिल करेंगे खोपरा। खुश्क खोपरा इस तरह से मोटे पीसेस में काट के हमने डालना है, पिसा हुआ खोपरा इसमें नहीं डालते हैं। उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दी है मलाई क्रीम। आप लोग चाहें तो दूध वाली क्रीम भी ले सकते हैं। मैंने ये टेट्रा पैक वाली क्रीम इसमें शामिल करी है, थ्री टू फोर टेबल स्पून। ये बहुत अच्छी लगती है गजर भत्ते में, लेकिन क्रीम ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो ना डालें। उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दिया है एक कप दूध। दूध भी आपकी मर्ज़ी है, आप लोग ज़्यादा डालें या कम डालें। बस दूध इसमें पूरा एक साथ शामिल नहीं कीजिएगा, जितना खाना हो उतना ही दूध शामिल कीजिए। आप लोगों को गजर भत्ते की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।